नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे अपने YouTube channel PCMB digital Gurukul classes पर। बेटा क्लास नाइन्थ की वर्कशीट है, वर्कशीट नंबर 75, 20 January, आज हम उसको डिस्कस करेंगे। अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं करा दोस्तों तो जल्द से जल्द चैनल को सब्सक्राइब करें, वह हमें सपोर्ट ज़रूर करें। तो why do we fall ill बेटा ये टॉपिक है, तो इसमें देखिए हमें क्या पढ़ना होगा। जिज्ञासा दीदी से ज्ञान ने पूछा, we have seen that we fall ill, कि हम बीमार पड़ते हैं due to variety of infectious agents, बहुत अलग अलग तरीके के इन्फेक्शियस एजेंट्स की वजह से। Why should we learn about the disease, हमें बीमारियों के बारे में जानना क्यों ज़रूरी है, एंड their causative organisms, और किससे वो कॉज होते हैं उन एजेंट्स के बारे में जानना क्यों ज़रूरी है। जिज्ञासा दीदी ने कहा, Gyan, we know that disease were microbes, हम जानते हैं कि डिजीजेज जो होती हैं वो माइक्रोब से कॉज होती हैं, आर द इमीडिएट कॉजेज, कि डिजीजेज के लिए जहाँ पर वेयर माइक्रोब्स इमीडिएट कॉज होते हैं जैसे बैक्टीरिया, वायरस, उन डिजीज़ को हम क्या कहते हैं, इन्फेक्शियस डिजीज़। जैसे कोरोना वायरस से कोरोना डिजीज़ हो रही है तो ये एक इन्फेक्शियस डिजीज़ है, एक खांसी डिजीज में फैल सकती है। We should learn about categories of infectious agent. अब दूसरा सवाल कि हमें इनके बारे में क्यों पढ़ना है, ताकि हम इनका इलाज जान सकें। ठीक है, क्यों पढ़ना है, because that help us in deciding about the kind of treatment. इससे हमें यह मदद मिलती है कि हमें इनके खिलाफ कौन सा ट्रीटमेंट करना है। जैसे एंटीबैक्टीरियल मेडिसिन उन डिजीज़ में काम करेगी जो बैक्टीरिया से होती हैं, which are caused by bacteria and not against the disease caused by virus और अदर पैथोजेंस जैसे कि parasites. There are many organisms, बहुत सारे ऑर्गेनिजम्स हैं जिनसे बीमारियां होती हैं ह्यूमन बींग्स में, and there is a wide range of categories, बहुत सारे कैटेगरी ऑफ माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं, माइक्रोब्स हैं जिनसे ह्यूमन में बीमारी होती हैं, जैसे bacteria, virus, fungus and protozoans. ठीक है बेटा, तो इनमें से कोई भी हो, बैक्टीरिया, वायरस, फंगस या प्रोटोजोन, इन सभी को क्या कहते हैं, pathogens. These are the disease causing agents that cause disease in other organisms. चाहे बैक्टीरिया हो, वायरस हो या फंगस हो, कोई भी डिजीज कोजिंग ऑर्गेनिज्म हो जो किसी इंसान में डिजीज या किसी दूसरी स्पीसीज में डिजीज करता है, उसे हम कहते हैं pathogens. These pathogens include harmful microbes. In pathogens में कौन इंक्लूड होता है, हार्मफुल माइक्रोब्स, जैसे कि अभी आपने ऊपर नाम लिया, bacteria, virus, fungi and protozoans and parasitic worms. Vectors क्या होते हैं, ये कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जो बीमारी को एक से दूसरे में फैला देते हैं। जैसे मलेरिया का होता है फीमेल एनोफिलीज, है ना। Bacteria are vector are those micro organism जो कैरी करते हैं इन्फेक्शन को from the host to a recipient, एक होस्ट से रेसिपिएंट तक। जैसे किसी व्यक्ति को कोरोना का माइल्ड इन्फेक्शन है, उसको कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अगले आदमी को ट्रांसफ़र कर सकता है। जैसे हेपेटाइटिस भी ऐसा ही होता है। जैसे mosquito, rat, dog, monkey, flies. जैसे हम देखते हैं घर में हमेशा हम खाना ढक के रखते हैं, क्यों? क्योंकि मक्खियाँ जो होती हैं वो इन्फेक्शन को फीकल मैटर से लाकर उस पर स्प्रेड कर सकती हैं। जैसे रेबीज़ जो है वो डॉग के अंदर होता है तो डॉग उसका वेक्टर होता है, जिसको बोलते हैं वेक्टर बोर्न डिजीज़ है, है ना। कुत्ते काटने में कुत्ते को तो रेबीज़ नहीं हुआ लेकिन हमें हो गया, नहीं वो होस्ट था, हमारे को स्प्रेड हो गया। बैक्टीरिया से कौन सी बीमारियां होती है बेटा, उसका नाम है नीचे।
Tetanus, typhoid, pneumonia, plague, tuberculosis, leprosy, cholera, diphtheria, whooping cough, gonorrhoea, syphilis and anthrax, ये सब के सब क्या है? बैक्टीरियल डिजीज हैं। वायरल में influenza, dengue, chicken pox, small pox, measles, mumps, AIDS, polio, common cold, hepatitis, herpes, encephalitis and rabies, ये सब के सब क्या है? वायरल डिसऑर्डर्स हैं। हमें होता ही रहता है कॉमन कोल्ड तो अक्सर, पोलियो के बारे में भी हमने बहुत सुना, डेंगू के बारे में भी सुना है। बड़ी क्लासेस में जाएंगे तो आप इनके पॉजिटिव एजेंट भी आपको पता चलेंगे। प्रोटोजोआ से कौन सी होती है बेटा? प्रोटोजोअल इन्फेक्शन कहते हैं, वायरस वाली को वायरल और बैक्टीरियल वाली को बैक्टीरियल डिजीज। मलेरिया जैसे मैंने प्लाज्मोडियम वाइवेक्स होता है, लिस्मेनियासिस कालाजार करता है। स्लीपिंग सिकनेस से क्या होता है? ट्रिप्नोसोमा से होती है। लिस्मेनिया किससे होता है? कालाजार से। Amoebiasis, amoebic dysentery. Parasitic worm, ये सभी आपने हार्मफुल माइक्रोब के नाम पे ऊपर अभी पढ़े भी थे। Ascariasis, pinworm, tapeworm, hookworm and elephantiasis पढ़ा होगा आपने। इसमें से ज़्यादातर लोग प्लेटी और एस्की हेलमिन्थ्स में आपने जो है फ्लैट और राउंड वॉर्म के तौर पर बायोडाइवर्सिटी में पढ़े होंगे। फंगस से कौन सी डिजीज होती है बेटा? Skin disease, ring worm, nail infection and candidiasis. अब देखिए पहला क्वेश्चन है बेटा कि all micro organisms are harmful to us, explain. तो आप लिखेंगे नो। क्या आंसर लिखेंगे बेटा इसमें? फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? No all micro organisms are not harmful to us, not harmful to us. Like bacterias in curd, जो दही में बैक्टीरिया होते हैं बेटे, आर हेल्पफुल फॉर अस, ठीक है, वो हमारी सेहत के लिए बहुत ज़रूरी होते हैं और हमारी बॉडी में और भी बहुत सारे बैक्टीरिया होते हैं, ठीक है। What are infectious diseases बेटा? इन्फेक्शियस डिजीज क्या होती है? देखो तो इसका आंसर तो सिंपल है, where microbes are the immediate cause, such disease are called as infectious diseases. Second का आंसर। थर्ड क्वेश्चन है बेटा, five disease by bacteria and virus. तो भाई ये हो गया बैक्टीरिया की पांच ले लेते हैं ऊपर वाली, और ये हो जाएगी बेटा पांच इसकी वायरस की। तो ये हो गया थर्ड आंसर, बैक्टीरिया की और वायरसेस की। चौथा क्वेश्चन है आपके पास, काला आजार और स्लीपिंग सिकनेस का पॉजिटिव एजेंट क्या है? तो काला आजार का पॉजिटिव एजेंट क्या है? लेस्मेनियासिस, और स्लीपिंग सिकनेस का क्या है? ट्रिप्नोसोमा। आंसर नंबर चार। तो बेटा इसी के साथ ये वर्कशीट समाप्त होती है। आप सभी को ये वर्कशीट जरूर समझ आई होगी। चैनल को सब्सक्राइब करें, हमें सपोर्ट करते रहें। धन्यवाद।